Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ वो हमारी लाइफ में बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये जो मैं कुछ आदतें आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ वो आप अपनी रूटीन लाइफ में फॉलो करोगे तो आप, आपकी लाइफ अभी है इससे भी और भी ज़्यादा बेहतर और अच्छी हो सकती है। सबसे पहला पॉइंट, सुबह में जल्दी उठना। सुबह में जल्दी जल्दी उठने की आदत सबको होनी चाहिए, क्योंकि उसमें आपकी लाइफ को चेंज करने की बहुत ही ज़्यादा ताकत होती है। जी हाँ, सुबह जल्दी उठने की खासियत ये है कि उस टाइम पीसफुल एटमॉस्फेयर होता है, तो उस टाइम पे आप अपने अपने लिए थोड़ा सा टाइम निकाल सकते हो। उसमें आप एक्सरसाइज, आपको कुछ राइटिंग करना पसंद हो, रीडिंग करना पसंद हो, कुछ भी आपको जो अच्छा लगता है वो आप कर सकते हो। उससे क्या होगा कि आपका पूरा दिन भी बहुत ही अच्छा जाएगा। सेकंड ऑप्शन है रोज़, हर रोज़ एक व्यक्ति के फेस पे स्माइल लाना। जी हाँ, हम पूरे दिन में बहुत सारे लोगों से मिलते हैं, लेकिन उन सारे लोगों में से किसी एक के भी फेस पे हम अगर स्माइल ला दे तो समझ लेना कि हमारा ये पूरा दिन बहुत ही अच्छा गया है। भगवान ने हमें इस पृथ्वी पे भेजा है तो उसका रेंट भी तो देना पड़ेगा। तो आप बस किसी के चेहरे पे एक स्माइल भी ला दो तो भी काफ़ी है, और ऐसा ना कर सको तो आप किसी की ज़रूरतमंद की हेल्प कर पे कर को करो तो भी आप उसके फेस पे स्माइल ला सकते हो। थर्ड ऑप्शन थोड़ा सा अजीब लगेगा सुनने में कि टेंशन लेने का टाइम टेबल बनाओ। तो अजीब लगा ना? हाँ, लेकिन मैं कहती हूँ कि अगर आप चाहो तो उसका भी टाइम टेबल बना सकते हो। नॉर्मली क्या होता है कि सबकी लाइफ में टेंशन तो होता ही है, लेकिन हम क्या करते हैं कि पूरा दिन उसी सोच में हम बिता देते हैं और अपनी लाइफ एंजॉय पूरी तरह से एंजॉय नहीं कर पाते। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि हर रोज़ शाम के टाइम को तीस मिनट, ओनली तीस मिनट, जो जो भी कुछ आपकी लाइफ में टेंशन है उसके लिए तीस मिनट दीजिए, और उसी तीस मिनट में आप अपने टेंशन प्रॉब्लम के बारे में सोचिए, उसका सॉल्यूशन सोचिए, और फिर जैसे ही वो तीस मिनट ख़त्म होते उस टेंशन को वहीं पे रख दीजिए। उससे आगे आपको कुछ भी सोचना नहीं है। अगर आप इससे बाहर नहीं आ पाते हो तो क्या करना है कि आपको घर से बाहर आ, निकल जाना है लटर मारने के लिए, या फिर घूमने के लिए निकल जाना है, या फिर ऐसा ना कर पाओ तो आपकी मन आपका मनपसंद कोई सॉन्ग सुन सकते हो, बुक पढ़ सकते हो, ऐसे आप अपने माइंड को डिस्ट्रैक्ट कर सकते हो। ऐसा मैं नहीं कहती कि एक ही बार में हो जाएगा, लेकिन आप ट्राई करोगे तो ज़रूर होगा, क्योंकि ये इम्पॉसिबल भी नहीं है। क्योंकि टेंशन से हमारे हेल्थ पे और मेंटली भी बहुत ही ज़्यादा असर होता है, ख़राब असर होता है। तो टेंशन के लिए भी आपको एक टाइम टेबल ज़रूर बनाना चाहिए। अगला ऑप्शन है घड़ी में देखे बिना पूरा दिन बिताना। जी हाँ, अगर आप चाहो तो आप घर से बाहर निकलो, आप अपने मनपसंद जगह पे जाना चाहो तो वहाँ पे आप अपना मोबाइल, घड़ी कुछ भी लेके जाना नहीं है और फ्रीली उस टाइम को एंजॉय करना है। क्योंकि आज के ज़माने में लगता है कि जैसे टाइम ने हमें बाँध लिया है, क्योंकि हम सबको टाइम के हिसाब से चलना पड़ता है, घड़ी के हिसाब से चलना ही पड़ता है। तो क्या घड़ी साथ में होगी तो हमें टेंशन रहेगा कि ये काम करना रहेगा, वो काम करना रहेगा। तो अगर घड़ी ही साथ नहीं होगी तो आपको पता नहीं चलेगा और आप अपनी लाइफ को फ्रीली एंजॉय कर सकोगे। तो ये भी आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। सेकंड ऑप्शन है, आप कहीं पे भी जाओ, एक बुक तो आपको ज़रूर रखनी चाहिए अपने साथ, क्योंकि हम नॉर्मली बाहर जाते हैं, हमको मतलब रूटीन लाइफ में हमें बुक्स पढ़ने का टाइम नहीं मिलता। मैंने अभी अभी बोला कि आप सुबह में पढ़ सकते हो, लेकिन सुबह में उतना भी टाइम हमें नहीं मिलता। तो क्या बाहर जाते हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ कि हम कहीं पे भी सामान लेने गए, वहाँ पे हमें लाइन में खड़ा होना पड़ा, तो वहाँ पे इधर उधर की बातें सुनने से ज़्यादा तो अच्छा है कि हम बुक खोल के पढ़ने लगे, क्योंकि बुक्स में बहुत ही अच्छा नॉलेज मिलता है जो कहीं पे भी नहीं मिलता। और आप किसी भी जगह पे भी ये बुक पढ़ सकते हो और नॉलेज बढ़ा सकते हो। बुक्स पढ़ने की आदत बहुत ही अच्छी आदत होती है, क्योंकि किसी ने कहा है कि जब तक हम जीते हैं तब तक हमें कैसे जीना है वो सीखते रहना है। तो बुक्स हमेशा हमें कुछ ना कुछ तो ज़रूर सिखाती है। तो बुक्स आपको ज़रूर अपने रूटीन लाइफ में एक पार्ट की तरह रखनी चाहिए, क्योंकि हर रोज़ ज़्यादा तो नहीं बोलती मैं, लेकिन एक दो पन्ने तो आपके बुक्स के पढ़ने ही चाहिए। और कौन-कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए वो भी मैं उसके लिस्ट भी मैं यहाँ पे मेंशन कर दूँगी। लास्ट ऑप्शन की बात करूँ तो उसका नाम है ट्वेंटी वन का नियम याद रखो, फॉलो करो उसे। ट्वेंटी वन का नियम क्या है वो मैं आपको बताती हूँ कि किसी भी आदत को नॉर्मली हमें लगने से इक्कीस दिन का टाइम तो हमें लगता ही है, क्योंकि हमें धीरे-धीरे से उसकी आदत होने लगती है, एकदम से तो आदत हो ही नहीं जाती। तो बस आपको इक्कीस दिन का टाइम अब खुद को देना ही होगा। जो, जो बातें मैंने आगे आपको बताई उसे फॉलो करने के लिए मिनिमम आपको इक्कीस दिन का टाइम तो लगता ही है। तो बस इक्कीस दिन का टाइम दीजिए और फॉलो कीजिए और आपकी लाइफ में चेंजेस तो ज़रूर आएंगे। और ऐसे बहुत सारे मेरे पास ऑप्शन है जो थोड़े टेढ़े मेढ़े भी है, वो भी आगे मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। लेकिन अभी के लिए आप ये ट्राई करके देखिए और क्या-क्या फ़र्क, क्या-क्या चेंज आता है आपकी लाइफ में मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना। और ये वीडियो मेरा कैसा लगा वो भी मुझे बताना, और पसंद आए तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली में भी ये शेयर कीजिए। और ऐसे ही नई नई वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।